नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो बहुत दिन से बहुत सारे स्टूडेंट मैसेज करे जा रहा है एक ही चीज़ बार बार, मेरा मोबाइल तो एक दो बार हैंग कर जा रहा है कि सर रिजल्ट कब आएगा बीएचयू का, ये बता दीजिए। तो मैं सोचा क्यों ना वीडियो ही बना देता हूँ, इतना बार मैसेज करने का क्या मतलब बनता है। आप पहले पूछ रहे थे वैक्सीन कब आएगा, फिर बोला कोरोना वायरस कब जाएगा, यूनिवर्सिटी कब खुलेगा, आप बोल रहे हैं कि सर एग्जाम कब होगा, फिर एग्जाम आ गया तो बोल रहे रिजल्ट कब आएगा। तो मैं बोल रहा कि वीडियो बना ही देते ना, सबको पता चल जाएगा, इतना मैसेज करने की कोई जरूरत नहीं। तो मैं पहले बता दे रहा हूँ पहले कि रिजल्ट कब आएगा और कौन कौन चीज़ का आपको ध्यान में रखना पड़ेगा आपका रिजल्ट आने के बाद, और क्या क्या चीज़ रहता है जब आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए रिजल्ट आएगा सितंबर का एंड, नहीं तो अक्टूबर का वीक का फर्स्ट वीक में रिजल्ट आने का संभावना बहुत ज़्यादा है बीएचयू का, ठीक है, सब सब्जेक्ट का। अब रिजल्ट स्टेप बाय स्टेप आता है, हो सकता है बारह बजे एक आया तो कुछ सब्जेक्ट का आया, फिर सेकंड दिन जो आया वो कुछ सब्जेक्ट का आया, तो ऐसे ऐसे करके आता है। तो ऐसे हड़बड़ाइए मत, अगर कुछ सब्जेक्ट का निकल जा रहा है रिजल्ट और आप लोग का नहीं हो रहा है, इसका मतलब आप लोग का अभी अपलोड नहीं हुआ है, तो वो स्टेप बाय स्टेप अपलोड होता है, ठीक है, इसलिए टाइम लगता है, थोड़ा हो जाएगा। तो आप बोलिएगा कि रिजल्ट में क्या कट ऑफ लिखा रहता है, मतलब कितना कट ऑफ है और कितना मेरा मार्क्स आया, कितना रैंक हुआ। तो देखिए भाई साहब, कट ऑफ में कोई भी कट ऑफ नहीं लिखा रहेगा रिजल्ट में। आपका क्या क्या लिखा रहेगा, आपका नाम लिखा रहेगा, आपका सेंटर का लिखा रहता है, आप कौन सा कितना नंबर मिला है आपको, रैंक कितना है, मेल रैंक कितना है, ओवरऑल रैंक कितना है, फीमेल रैंक कितना है, ठीक है। अगर एससी में बिलोंग करते हैं तो एससी रैंक देगा, फीमेल रैंक देगा और जनरल रैंक दे देगा, तो ऐसे करके दिया जाता है। तो ये आपका रैंक और नंबर दिया जाएगा, लेकिन कोई भी कट ऑफ वहां पर मेंशन नहीं रहेगा कोई भी सब्जेक्ट में। कट ऑफ कैसे डिसाइड होता है, क्या क्या चीज में आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। देखिए कट ऑफ डिसाइड होता है कि कितना सारा स्टूडेंट को बुलाया था, कितना सारा स्टूडेंट एडमिशन लिया है, तो जो स्टूडेंट लास्ट एडमिशन लिया उसका कितना मार्क्स था, वही जो मार्क्स होगा वही कट ऑफ होगा, ठीक है। हर साल ऐसे होता है। तो कट ऑफ पहले से कोई भी यूनिवर्सिटी बता नहीं पाएगा, वो एडमिशन प्रोसेस के बाद ही पता चलेगा कितना एडमिशन हो रहा, कितना नंबर तक लास्ट पे एडमिशन हुआ था, वही आपका कट ऑफ होता है, ठीक है। और वो हर कैटेगरी में अलग अलग होता है। बीएचयू का खुद का एक एम्प्लॉय कैटेगरी होता है, बीएचयू जो होम होता है उसका अलग अलग होता है, बीएचयू एम्प्लॉय का अलग रैंक मिल निकलता है, और नॉन बीएचयू का अलग रैंक निकलता है, नॉन बीएचयू का एससी एसटी ओबीसी पीडब्ल्यूडी अलग निकलता है, अब बीएचयू वाले को BHU rank, general rank, SC ST OBC और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी अलग निकलता है, ठीक है। तो वो अलग अलग रैंक होगा, उसके अनुसार आपका सीट डिवाइड है, उसके अनुसार आपका दाखिला भी होगा, एडमिशन होगा। तो ये चिंता ना करिए, तो आपको कट ऑफ नहीं दिया जाएगा, लेकिन आपको बुलाया जाएगा, आप लोग जरूर जाइएगा। उसके पहले कुछ चीज आप ध्यान रखिए, मैं बता रहा हूँ जहां पर स्टूडेंट फंस जाता है, ठीक है। देखिए अगर आप S C S T OBC कुछ भी बिलोंग करते हैं, अगर आप नॉन क्रीमी लेयर में बिलोंग करते हैं और अगर आपके पास स्टेट सर्टिफिकेट है उसका ओबीसी का, तो पहले तो मैं ये बताऊंगा कि ऑनलाइन आप लोग जरूर S C S T OBC वाले आप पहले अप्लाई कर दीजिए ऑनलाइन, क्योंकि वहाँ पर सेंट्रल यूनिवर्सिटी में आपका सेंट्रल का सर्टिफिकेट लिया जाता है, एक्सेप्ट किया जाता है। बीएचयू ऐसे झंझट नहीं करता है, ले लेता है, लेकिन क्या मैं मुझे जितना लगा मैं बता दिया, जेएनयू में ऐसे करता है, बीएचयू में ऐसे नहीं करता है, फिर भी मैं बता दिया। आप लोग सेंट्रल के लिए अप्लाई कर दीजिए अभी से। जितना भी डॉक्यूमेंट है आपका ten to ten plus two plus three जितना भी है आपका, जितना भी डॉक्यूमेंट है उसको एक जगह रखिए, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद जो दिक्कत होता है ना उसको एक जगह रखने में दिक्कत हो जाता है, कहाँ कहाँ से ढूंढे, ये कहाँ मिलेगा वो कहाँ मिलेगा, तो पहले से रख दीजिए, क्योंकि काउंसलिंग के बाद वो सब प्रोसेस स्टार्ट होता है। और जितना भी प्रोसेस होगा आपका ऑनलाइन होगा, लेकिन जितना भी वेरिफिकेशन होगा ना आपका, सीट अलॉटमेंट होगा वो आपका BHU में होगा कैंपस में, ठीक है। लेकिन जितना भी आपका मार्क्स अपलोड हो गया, प्रोसेस हो गया, वो ऑनलाइन में होगा। ऑनलाइन मतलब B H U online dot in है ना, वहाँ पर आपको जाके लिखना पड़ेगा कितना मार्क्स आया टेन में, कितना ट्वेल्व में, वो लिखना पड़ता है, ठीक है। फिर उसका बाद आपको BHU बुलाता है और अगर आपका सीट आपको मिल रहा है, जो नंबर आपको मिला है, तो आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरीफाई किया जाता है, वहाँ पर ओरिजिनली चेक किया जाता है, तो तब आपको बुलाया जाएगा। और बोलिएगा काउंसलिंग कब होगा, रिजल्ट निकलना अलग चीज़ होता है, काउंसलिंग अलग होता है। रिजल्ट निकल जाता है मतलब अलग चीज़ होता है। अब आपको काउंसलिंग के लिए बुलाया कब जाएगा, तो अक्टूबर में बुलाया जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। और आपका जो क्लास है नवंबर से स्टार्ट होने का चांस बहुत ही ज़्यादा है, तो आप लोग इसको लेकर टेंशन ना करें। तो आपको बता दिया कि आपका रिजल्ट कब आएगा, आपका काउंसलिंग कब हो सकता है, कौन कौन चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। तो इस वीडियो को अच्छे से लाइक कीजिएगा, अगर अभी तक लाइक नहीं किए दोस्तों से शेयर कीजिए, और इस रिलेटेड वीडियो मैं देते रहता हूं, तो इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। प्रेम पूर्वक, आदर पूर्वक, आपके दिल के गहराई साथ बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।